स्वस्त शरीर रुद्राक्ष प्रदान करता है। स्वस्त मन इस्पाटिक प्रदान करता है। और बोरेनाथ की शक्ति अमोग महाबड़कुन जैकवच के साथ इस त्री शक्ति माला में हमने समाहित की है। और आध्यात इन साध्रा से धिर्केंदर के इसे निर्मिति नहीं बलकि फ्राण पढ़ सिद्धी किया जा रहा है। इस त्री शक्ति माला से आप अपने जूर में सुख्ख समर्दी के साल साथ स्वस्त तंग और स्वस्त मन भी पा सकते हैं। आप अपने और अपने परिबार के लिए इस बाला को प्राप्त करने के लिए दीएगे निमबर पे संपर करके आप मगवा सकते हैं नमस्कार प्रेसाथियों मैं हूँ सुरेश श्रिबाली और आप देख रहे हैं लव मैरेज होगी या अरेंज मैरेज जी मैजिकल निम्रालजी के इस विशेश कारिकर में आप सबी का बहुत-बहुत स्वागत है महपत का नाम सदियों से आज भी महपत ही है कुछ लोग चोरी छुपके करते हैं कुछ लोग जमाने से डरते नहीं हैं और अपने प्यार का इजहार कर लेते हैं कुछ लोग ऐसे भी हैं जो किसी से प्यार तो करते हैं ये चाहते भी कि वो मेरी जिंदगी आ जाए तो मेरी जिंदगी बन जाए लेकिन बस कह ही नहीं पाते कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ प्रेसाथियों आपको अपने लिए या अगर आप माबाओ जी हैं तो अपने बच्चों के लिए यह एक जिग्या सा जरूर होगी कि हमारी लव बैरिज होगी हमारे बच्चों के लव बैरिज होगी और आजकल के बाबाप थोड़े से एड़बांस हो गये हैं वो यह कहते हमें लव बैरिज में कोई प्रॉल्म नहीं है बस इतना हो कि अगर हिंदू है तो हिंदू में शादी हो जाए दूसरा अगर जाती सेम हो तो हमें कोई एतराज नहीं है मतलब कुछ क्लॉस जरूर डाल देते हैं लेकिन कई बार इंटर रिलिजन इंटर कास्ट मेरिज हो जाती है ऐसा भी देखने में आता है कि परिवार समाज के भय से या यूं कहें कि माँ बाओ जी के कहीं ने कहीं रेस्पेक्ट करने के वज़े से बच्चे अपने प्यार का एजार करने के बाद भी अपनी लव मैरिज जो होने वाली थी उसे तोड़ देते हैं दस साल, बीस साल, पांच साल बाद और वो चेहरा वापस हमें कहीं फेस्बूक, सोशल मीडिया पर दिखाए देता है फिर एक एक्स्ट्रा मैरिटल अफैर का एक रिलेशन चुरू होता है कहीं न कहीं आपकी जिन्दगी पे प्यार अधुरा हो तो वो कहीं न कहीं दूसरे रूप से आपको मिल जाता है लेकिन कितना अच्छा हो कि अगर आप किसी से प्यार करते हैं उसी से शादी करें कॉंडली मिल जाए तो बहुत अच्छा ना मिले तो उसके कुछ उपाय किये जा सकते है हाँ ये ज़रूर होना चाहिए कि माबाओ जी का आशरवाल मिल जाए तो क्या कहने है प्रेस हाती हूँ अब एक से लेकर नौ मुलांक तक मैं सिलसेलेवार तरीके से हर मुलांक के बारे में बताऊँगा कि आपके लिए लव बैरिज बैटर है या अरेंज बैरिज होगी यह आज का मेरा विशय है इस पे आप मुलांक और बर्त नंबर कैसे चेक करेंगे यह आप देख लिजी एक से लेकर नौ के बीच में किसी भी डेट किसी भी महीन और किसी येर में अगर आपका जन्व हुआ है मान लिजे कि 4 फरवरी को हुआ है तो आपका मुलांक बर्त नंबर 4 हुआ नौ मार्च को हुआ है तो 9 आपका बर्त नंबर हो गया आपका मुलांक हुआ है मान लिजे आपका 26 अर्य को जन्व हुआ है किसी मुह महीन और किसीвой साल में 2 और 6 को जोड़ दीजे तो कि द्रा होगा यहाँ आपका आठ नमबर का मुलांक हो जाएगा मान लिजिए कि आपका जनवा 29 मार्च को हुआ है 29 नवंबर को हुआ है 2 और 9 को जोड़ों को तो कि तरह आएगा 11 और 11 में एक और एक को वापस जोड़ना पड़ेगा तब जाकर 2 तो आपका मुलांक होगा 2 अब मान लिजिए कि आपका मुलांक एक है तो इसके रूलिंग प्लैनेट हुए सूरिय नेचर में थोड़ा सा शर्विला पन जरूरत है अपनी बात को जब प्यार इश्ग और महबत की बात आते तो खुल कर बात रहीं कर पाते है चाहे वो अपनी पत्री हो, पती हो, लव पार्टनर हो लेकिन गर्फ्रेंट से ज़रू बात कर लेंगे बॉइफ्रेंट से ज़रू कर लेंगे परन्तु अपने प्यार का इजहार नहीं कर पाते हैं कि हाँ मैं तुम से शादी करना चाहता हूँ या चाहती हूँ, तो निवरोलोजी के अकोर्डिंग अरेंज बैरेज ज्यादा बैटर रहती है नमबर वन के मुलांक वाले लोगों के लिए अब बात करते हैं मुलांक दो की तो रूलिंग प्लैनेट है चंदरबाँ बहुत सैंसिटिव हैं आप काफी सोच समझ कर प्यार पर बिलीव करते हैं निवरोलोजिक अक्वाडिंग लव कम अरेंज मैरेज इसमें ज्यादा पाई जाती है इसलिए अगर आपका दो नमर का मुलांक है तो आप सोच विचार ज़रू करें मा बाउजी का आशिरवाद भी लें कई बार क्या होता है कि हम फैंटेसाइस क्रश इन्फैशुएशन में आकर हम कहते देगा हम तुब से शादी करें और छे मेरें भी नहीं चल पाती है मुलांक तीन का रूलिंग प्लैनेट है ये बड़ी क्वालिटी है बात करते हैं मुलांक चार के रूलिंग प्लैनेट है राहू ये लोग रूमैंटिक थोड़े कम होते हैं लेकिन अंदर से चाहते जरूर है कि रूमांचो रूमांसो लेकिन कई ने कई एक मांसिक तराव अग्यात भाई की वज़े से रूमैंटिक सुखों की तरफ जुकावत रहता है पस एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं आपकी शादी से पहले अपनी कुडली बिलान करवाना जरूरी होता है क्योंकि ऐसे लोगों के मांसिक अशान्ती के कारण कई बार ये लोग रॉंग बॉइफरेंड रॉंग गल्फरेंड बना लेते हैं जिसके वज़े से जो वो पार्टनर है अगर वो लाइफ पार्टनर में तब्दील हो जाता है तो कहिन के इंतलाग जैसी नौवत आ जाती है इसलिए ऐसे लोगों को अरेंज बैरेंज ज़्यादा कर जाएगे अब बात करता है मुलांग पांच के रूलिंग प्लैनेट है बुद्ध एक्सपरिबेंड एकसाइटमेंड एंतुजियाजम के साथ जीना पसंद है आप लोग नेचर से बहु मोखी होते हैं ऐसे लोगों के कई बात ड्यूल करेटर होते हैं किसी एक के साथ रहना बड़ा मुश्किल होता है इसलिए आज के लापने देखा होगा कि दो गर्फरेंड, दो बॉइफरेंड, एक्स्ट्रा मेरिटल अफैर ये सब कुछ चलता ही रहता है सबके साथ तो एक चीज़ नहीं चल सकती है लेकिन ज्यादा तर लोगों में ऐसा आज के समाज में देखा जा रहा है जल्दी से ये लोग अपने पार्टनर को छोड़ देते हैं उब जाते हैं लेकिन मुलांग पांच के वैक्ति फैमिली की सहमेती से ही शादी ज्यादा करते है निवरलोजिक अनुसार इनको लव मैरिज ज्यादा करने चाहिए और योग भी इनका ऐसी बनते है अब बात करते हैं मुलांग छे की रूलिंग प्लैनेट है वीनस यानि शुक्र आप सुन्दर आकर्शक और अच्छे परसनरेटी के चलते सब को अप्रिय और अट्राइट कर लेते हैं दूसरों की फिलिंग को बहुत जल्दी समझ लेते हैं लव बेकिंग प्यार इश्क और महुपत के बहुत शौकिन होते हैं रोमांच्यों को रोमैंटिक लाइफ जीना इनके लिए बहुत आसान हो जाता है और इमोशन थो ज्यादा होते हैं बहुत भी आप अपने प्यार को निभा पाते हैं लेकिन आपकी तरफ से निभाना और दूसरी की तरफ से उत्रा ही सबोर्ट बिलना ये कई बार आसान नहीं होता है इसलिए आप लोगों के लिए लव कम अरेंज बैरेज के चांसे ज़्यादा बनते हैं अब बात करते हैं बुलांग साथ की रूलिंग प्लैनेट है केतू केत छुड़ावे खेत अगर आपके पार्टनर के साथ आपके संबंद या आपका मैचिंग नहीं है तो यह खेत छुड़वा देता है एकांत पसंद और कई बार शर्वी ले हो जाते हैं लेकिन पावरफूर पार्सैनिटे रखते हैं अगर आपके पार्टनर के साथ अकसर मिस अंडरस्टैंडिंग हमेशा रहती है बात करते हैं मुलांक आंट की रूलिंग प्लैनेटे शनी लॉयल्टी आपके सबसे बड़े खुबी है निम्रोलोजी के सभी नंबर्स में से सबसे विश्वस्ती लोग होते हैं अलांकि इन लोगों को उनके लाइव पार्टनर गलत समझ बैठते हैं कई राप्ति पत्री पर शक करते हैं गलती कर बैठते हैं पत्री पत्री पर लेती शक एसी बहुत सारे सिच्विशन होती है तो ऐसे लोगों को बहुत सोज समझ के शादी करने चाहिए नमबर आठ बाले लोगों को, ऐसे लोगों को और कोई समझ नहीं पाता है, ये प्यार में जल्दी नहीं पढ़ते हैं, और जल्दी बाजी में शादी भी नहीं करते हैं, एक बार प्यार हो जाने के बाद ये अपन प्यार, इश्क और महबद कहीं ने कहीं गुल खिलाते रहते हैं अपने वैवाही जीवर में प्यार और रोमांच और रोमांस की बहुत डिमान होती हैं प्यार के मामले में ये लोग काफी इमोशनल भी होते हैं आपको अपनी फैमिली के एडवाइस पर काफी बरोसा होता है बुरोला जी के according, आपके love come arrange या arranged marriage ज्यादा success हो होती है यह याद रखीगा प्रेचाथियों उमीद है कि मैने आपकी जिग्यासा को शान्त किया होगा समस्या का समाधान किया होगा लेकिन गनेज जी का आशिरवात हो तो हमारी marriage success हो हो सकती है अगर आपको कुछ पूछ और बहुत बहुत आशरबाद। स्वस्त शरीर रुद्राक्ष प्रदान करता है। स्वस्त मन इसपठीक प्रदान करता है। और बोरेनाथ की शक्ति अमोग महाबड़कु जय कवच के साथ इस त्री शक्ति माला में हमने समाहित की है। और आध्यात्मिन साध्रा सिद्धी गेंद्र के इसे निर्मिती नहीं बलकि प्रान पर्चिस्थित्धी किया जा रहा है। इस त्री शक्ती माला से आप अपने जूर में सुख सम्रती के साथ साथ स्वस्त तंग और स्वस्त मन भी पा सकते हैं। आप अपने और अपने परिवार के इस बाला को प्राप्त करने के लिए दिए गए नंबर पर संपर करके आप मगबा सकते हैं।